वन विभाग ने सिल्ली में अहले सुबह मोरी टुंडरी के समीप लकड़ी तस्कर की शह पर बैलगाड़ी पर लकड़ी लादकर पश्चिम बंगाल के मील ले जा रहे गाड़ी समेत लकड़ी को जब्त कर लिया है। वनपाल अमर कुमार पासवान ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी की गई। इस दौरान दो बैलगाड़ी पर लदी हजारों रुपयों की 11 पीस सिमल की लकड़ी के साथ साथ गाड़ी खींच रहे चार भैंसों को भी जब्त किया गया है। गाड़ीवान बैलगाड़ी छोड़कर भागने में सफल रहा। विभाग ने अज्ञात बैलगाड़ी मालिकों के विरुद्ध वन अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया है, आगे की कार्रवाई कर रही है। दोनों बैलगाड़ी के मालिक सिल्ली नीचे टोला के रहने वाले और लकड़ी तस्कर तुलीन निवासी अरुण महतो बताया जा रहा है। इधर लोगों के बीच चर्चा है कि आए दिन वन विभाग और स्थानीय पुलिस की मिली भगत से लकड़ी तस्कर झारखंड से बंगाल ट्रैक्टर और बैलगाड़ी से लकड़ी ले जाते हैं।